Hello and welcome to Bollywoodwallah. I am Sonup. दोस्तों, मैंने the Fabulous Lives of Bollywood Wives नाम का नया शो देखा है नेटफ्लिक्स पर। Honestly speaking, it's not a bad show, it's a very bad show and it's a very badly scripted show. सबसे पहले तो मैं मधुर भंडारकर जी से कुछ कहना चाहता हूं। मधुर जी, आप टेंशन बिल्कुल मत ले लो। Karan johar का ये जो नया शो है ना, वो उनका कलंक 2.0 वर्जन है। और Karan johar ने मधुर भंडारकर से माफी मांगा था। मेरे हिसाब से Karan johar को भारत की जनता से माफी मांगना चाहिए। He should apologise to the nation for having made a show like this. यार क्या था ये और क्यों बनाया ये और नेटफ्लिक्स ने क्यों खरीदा यार? एनीवेज, नेटफ्लिक्स तो यार डंपिंग ग्राउंड बन चुका है, गॉन केस है यार, मैं तो कुछ बोलूंगा ही नहीं। बट यार ये, ये जो शो है, इसका जब ट्रेलर मैंने देखा, ट्रेलर देखने के बाद मुझे ऐसा लगा शा-, शायद स्टारडस्ट मैगजीन जैसा कुछ होगा, जिसमें ये जो बॉलीवुड वाइव्स है वो इनसाइडर्स है और इनसाइडर्स बनकर हमें कुछ गॉसिप, स्कूप, बिचिंग विचिंग करेंगे, जिससे शो थोड़ा चटपटा और मजेदार होगा। बट ऐसा कुछ भी नहीं है। हमें क्या देखने मिलता है? हमें ये बॉलीवुड वाइव्स का पर्सनल बोरिंग लाइफ देखने मिलता है, उनका बोरिंग फ्रेंडशिप देखने मिलता है, उनका बोरिंग ट्रैवल्स देखने मिलता है। So the first question to be asked is, why should we see it? Why? Number one, these Bollywood wives are not famous. Let's accept this fact. They have always stayed away from the spotlight. And also their respective husbands are not some big superstars. They are not big successful actors. The only one who, who has at least tasted some success in his life long time ago was Chunky Pandey. That's it. So अगर आपको कोई बॉलीवुड वाइफ के ऊपर शो बनाना है तो अक्षय कुमार के वाइफ को ले लो, शाहरुख खान के वाइफ को ले लो, अजय देवगन के वाइफ को ले लो। These people are superstars and their wives are also equally popular. और ये क्या शो का स्क्रिप्टिंग क्या खराब करके रखा है इन्होंने यार। सबसे पहले तो जब ये चारों लो, वाइफ्स लोग बैठते हैं साथ में, महीप, सीमा, भावना, नीलम, उनका डिस्कशन क्या स्टार्टिंग में होता है? ब्रा के ऊपर, water bra. They were sounding like some sales girls from a lingerie shop. और उसके बाद महीप अपने, अ, बेटी शनाया और संजय को लेकर पेरिस घूमने जाता है। उधर कोई बॉल करके, कोई लबॉल लबाल करके कोई कुछ इवेंट है, वो फ्रेंच वालों का नाच गाने का एक प्रोग्राम है, वहां पर शनाया पार्टिसिपेट कर रहे थे, तो इसलिए उन लोग चले जाता है पेरिस। तो ये शो में शनाया का वो डांस वगैरह शूट करके दिखाया है, संजय कपूर जेटली के साथ फोटो खींच के Instagram पर डाल रहे वो सब दिखाया है। How is that entertaining और interesting and why should audience be seeing it? इससे ज्यादा एंटरटेनिंग तो यार गणपति का डांस होता है जो हमारे मंडल में, लोकल मंडल में जो होता है, that is much more interesting to see and very entertaining. और neelam kothari, भाई सबसे पहली बात तो neelam kothari ने ये फेक एक्सेंट कहां से खरीदा यार? इवन महीप का भी फेक एक्सेंट।
बट नीलम का तो और ज्यादा इरिटेटिंग लग रहा था। और नीलम और समीर सोनी का एक कॉन्वर्जेशन होता है जहां पर नीलम समीर को बता रहा है कि ये जो स्क्रिप्ट मुझे मिला है बहुत ही खराब स्क्रिप्ट है, गालियां वालियां बहुत है, मैं बोलती नहीं हूं ये सब। पहली बात तो नीलम को स्क्रिप्ट मिलना मतलब दुनिया का आठवां अजूबा है वो। That's the eighth wonder of the world यार, it's a miracle. नीलम को स्क्रिप्ट मिल रहा है और नीलम क्या कर रही है, ऑन कैमरा उस स्क्रिप्ट का मजाक उड़ा रहा है। यार वो स्क्रिप्ट राइटर जिसने दिल से आपको भेजा है वो क्या सोचता होगा? What will he think if he sees this show? That is, if he sees this show. आप मजाक उड़ा रही हो स्क्रिप्ट का। दोस्तों पूरे शो में सिर्फ bhavna pandey और seema khan नॉर्मल और नेचुरल लगे, भावना और चंकी रियल लगे, अ, सीमा और उनके बच्चों का जो इंटरेक्शन था वो अच्छा लगा। और बाय the way Arbaaz का बेटा एक छोटा अपीयरेंस करता है इसमें, is a very good looking guy, total star material है वो, total star material. I think Salman should launch him. सिर्फ भावना और सीमा मुझे नॉर्मल और नेचुरल लगे, otherwise Maheep and Neelam totally disappointed. सबसे वर्स्ट Karan johar. Karan johar एंट्री मारता है और Karan johar रेस्टोरेंट में ये चारों के साथ बैठ के केकड़ा मसाला खा रहा है और कॉन्वर्जेशन कर रहा है ओवर वाइन एंड शैंपेन। क्यों हम देखे, क्यों हम सुने, क्या है इंटरेस्टिंग इसमें? और गाली गलोच भैया, गाली गलोच इतना कि यार कान बंद करना पड़ेगा आपको यार। और संजय कपूर जैसा आदमी गाली गलोच कर रहा है, it doesn't look good यार। और नेचुरल भी नहीं लग रहा था। क्या कूल क्वोशंट है क्या ये? अर्जुन कपूर जब एंट्री मारते ये शो में, महीप को वो संबोधित करते एक इंग्लिश गाली से, शायद वो इंग्लिश गाली इनके लिए कूल होगा यार। ना महीप को प्रॉब्लम है और महीप का बेटा भी बेटा है। How can Arjun say that in front of Maheep son? I don't understand. Anyways, मेरे को ये पूरा शो कुछ समझ में नहीं आया भैया। इतना वाहियात शो Karan johar ही बना सकता है। I am giving this show 0 stars. दोस्तों अगर आप लोग देखोगे at your own risk then let me know आपको ये शो कैसे लगा। अभी ये शो का पाप धोने के लिए मुझे पेनिनसुला देखना पड़ेगा। I am going for that. Tata.